टीडीएस क्लासेस में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग महात्मा गांधी जी से जुड़े सभी महत्वपूर्ण सवालों को जानेंगे जो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, मतलब महात्मा गांधी जी जो है एक टॉपिक है, इस टॉपिक से जो भी सवाल एग्जाम में पूछे जाते हैं उन सारे सवालों को इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। जैसे कि महात्मा गांधी से जुड़े सभी महत्वपूर्ण उपाधियाँ, मतलब महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि, बापू की उपाधि, है ना, या फिर कह सकते हैं कि महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता किसने कहा, है ना, क्या महात्मा गांधी जी जैसे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, है ना, देश रत्न की उपाधि दी थी, है ना। तो ये सब सवाल कि महात्मा गांधी जी को जो उपाधि मिला या वो उपाधि दिए, इन सारे को जानेंगे और इन सबसे सवाल एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। ठीक है, इसके बाद हम लोग महात्मा गांधी से जुड़े, है ना, ए, क्या जानेंगे, पुस्तक को जानेंगे। पुस्तक से भी एग्जाम में पूछे जाते हैं ये पुस्तक किनका है, है ना, बहुत सारे पुस्तक का नाम दे दिए जाते हैं, फिर एग्जाम में पूछते हैं कि ये पुस्तक किसका है। फिर महात्मा गांधी से जुड़े जो भी नारे होंगे उन नारे को जानेंगे, है ना, महात्मा गांधी जी के गुरु के बारे में जानेंगे, महात्मा गांधी जी के जो क्या है कि जो आंदोलन है इन सब के बारे में जानेंगे। ठीक है, तो इन सभी सवालों को उनके जवाब के साथ जानेंगे जो हर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, इस वीडियो के माध्यम से महात्मा गांधी से जुड़े सभी महत्वपूर्ण सवालों को जानेंगे जो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं और इस वीडियो के माध्यम से हम लोग वो सारे सवालों को जान लेंगे और उसके जवाब को भी जो महात्मा गांधी जी से जुड़ा हो। ठीक है, तो सबसे पहला क्या है कि रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी। ठीक है, है ना, जैसे कि महात्मा गांधी जी जब अफ्रीका से आए तो महात्मा गांधी जी के राजनीतिक जो गुरु थे वो बोले कि कि आप भारत में कुछ करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप पूरे भारत के बारे में जानेंगे ना, तो वो भारत के दौरा लगभग मतलब भारत को तीनों तीन सालों तक वो भारत में घूमे और भारत के बारे में जाने सब। तो उसी दौरान वो महात्मा गांधी जी जो है वो राजकुमार शुक्ल के कहने पे, है ना, चंपारण में गए जो बिहार में है ना, तो वहाँ पे वो एक सत्याग्रह किए, एक आंदोलन किए, सत्याग्रह किए, मतलब है ना कि अंग्रेज लोग जबरन ज़बरदस्ती, है ना, चंपारण के किसानों से, है ना, नील की खेती कराते थे, है ना, जिसके वजह से वहाँ के जो भूमि का उपजाऊ क्षमता है वो भी कम रहा था और ज़बरदस्ती कर कराया जाता था, जिसकी वजह से वहाँ के लोग नहीं चाहते थे। तो इस वजह से वहाँ पे महात्मा गांधी जी सत्याग्रह किए। ठीक है, सत्य के लिए आग्रह किए, सत्याग्रह किए सब, है ना। तो ये चंपारण सत्याग्रह हुआ है ना, 1917 में हुआ था। ठीक है, चलिए, तो ये जब सत्याग्रह सफल हुआ तो रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी गांधी जी को महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि, तभी से हम लोग इनको महात्मा गांधी जी बोलते हैं। ठीक है, गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दिया? रविंद्रनाथ टैगोर। यहाँ से एक सवाल बन सकता है और एग्जाम में पूछा भी जाता है कि महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी? रविंद्रनाथ, टैगोर ने, जवाहरलाल नेहरू ने, चंद्रशेखर आज़ाद, मतलब किसने दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि दी। ठीक है, ब्रिटिश सरकार महात्मा गांधी जी को केसरे हिंद की उपाधि दिए थे प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, जो उन्नीस सौ अठारह सौ चौदह से उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह तक ये चला था। ठीक है, तो ये प्रथम जो विश्व युद्ध है, तो विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध जो अठारह सौ उन्नीस सौ चौदह से लेकर उन्नीस सौ अठारह तक चला था ना, तो प्रथम विश्व युद्ध के शुरू में जब महात्मा गांधी जी जब भारत में आए, उसी वक्त अंग्रेज़ों ने महात्मा गांधी जी से कहा कि आप इस युद्ध में भारतीय फौजों को भी शामिल करा दीजिए। तभी अंग्रेज़ों ने महात्मा गांधी जी को केसरे हिंद की उपाधि दी। ठीक है, और बाद में महात्मा गांधी जी इसको त्याग दी, इस उपाधि को त्याग भी दिए थे। ठीक है, चलिए, रामधारी सिंह दिनकर ने महात्मा गांधी जी को क्या कहा? सर्वोदय का अग्रदूत कहा। सर्वोदय का अग्रदूत किसने कहा ना, तो ये सर्वोदय का अग्रदूत महात्मा गांधी जी को किसने उपाधि दिया? तो रामधारी सिंह दिनकर। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस ने 1914 में महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था। पूरे राष्ट्र के पिता, राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था। तो कह सकते हैं कि किसने महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया? तो सुभाष चंद्र बोस ने। ठीक है, यहाँ से एक सवाल बन सकता है ना, एग्जाम में पूछा भी जा सकता है कि किसने महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया? सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी जी को 1914 में राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया। ठीक है, चाचा नेहरू ने, मतलब पंडित जवाहरलाल नेहरू ने महात्मा गांधी जी को बापू कहकर संबोधित किया था। तो एग्जाम में यह सवाल पूछा जा सकता है कि महात्मा गांधी जी को बापू कहकर किसने संबोधित किया था या किसने उपाधि बापू का दिया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, है ना, महात्मा गांधी जी को बापू कहकर संबोधित किया। ठीक है, खान अब्दुल गफ्फार खान ने महात्मा गांधी जी को मंगल बाबा कहकर संबोधित किया था। ठीक है, मंगल बाबा मतलब घूमने, मंगल बाबा घूमने फिरने वाला। ठीक है, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री चर्चिल ने महात्मा गांधी जी को अर्धनंगा फकीर कहकर संबोधित किया था। ठीक है, तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि अर्धनंगा फकीर महात्मा गांधी जी को किसने कहा? तो ब्रिटेन के, ब्रिटेन जो है वहाँ के प्रधानमंत्री थे चर्चिल ने महात्मा गांधी जी को अर्धनंगा फकीर कहा। ठीक है, चलिए, लॉर्ड माउंटबेटन ने महात्मा गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहकर संबोधित किया था। ठीक है, तो एग्जाम में पूछा जा सकता है किसने, ठीक है, महात्मा गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहकर संबोधित किया था, तो लॉर्ड माउंटबेटन ने। ठीक है, चलिए आइंस्टीन महोदय का कथन है कि हमारी आगामी पीढ़ी शायद यही यह विश्वास करे कि रक्त मांस का ऐसा व्यक्ति भारत में जन्म लिया है, लिया था। मतलब आइंस्टीन महोदय जो है वो महात्मा गांधी जी के बारे में कहें, क्या कहें, हमारी आगामी पीढ़ी शायद ही यह विश्वास करे कि रक्त मांस का ऐसा व्यक्ति भारत में जन्म लिया है। ठीक है, तो ये किनका कथन है, आइंस्टीन का। ठीक है, और किनके बारे में, महात्मा गांधी जी के बारे में। क्या कथन है, तो हमारी आगामी पीढ़ी शायद ही यह विश्वास करे कि रक्त मांस का ऐसा व्यक्ति भारत में जन्म लिया है। ठीक है, ये हूबहू उन्हीं का सेंटेंस है। ठीक है, तो आइंस्टीन महोदय ने क्या कहा महात्मा गांधी जी के बारे में, तो हमारी आगामी पीढ़ी शायद ही यह विश्वास करे कि रक्त मांस का ऐसा व्यक्ति भारत में जन्म लिया था। ठीक है, चलिए अगला क्या है कि गांधी जी के विरोधी, विरोधी मतलब बात, विरोधी मतलब जो खिलाफ जो थे, ठीक है, तो महात्मा गांधी जी के विरोधियों ने इनको भर्ती करने वाला सार्जेंट कहा। ठीक है, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो रहा था, मतलब प्रथम विश्व युद्ध ना, 1914 से 1918 के बीच तक यह चला था। ठीक है, है ना, तो इस अंग्रेजों की जो सेना था उसमें भारतीयों के सेना को ना शामिल किए थे, महात्मा गांधी जी के कहने पर यह हुआ था, शामिल ना हुए थे, है ना। तो इसलिए है ना अंग, जो विरोधी लोग जो थे वो क्या कहा कि भर्ती करने वाला सार्जेंट। ठीक है, तो महात्मा गांधी जी के जो विरोधी थे वो महात्मा गांधी जी को भर्ती करने वाला सार्जेंट कहा। ठीक है, चलिए आगे क्या है कि महात्मा गांधी जी ने रविंद्रनाथ टैगोर को गुरु की उपाधि से सम्मानित किया। ठीक है, तो महात्मा गांधी जी ने रविंद्रनाथ टैगोर को गुरु की उपाधि से सम्मानित किया था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। महात्मा गांधी जी मोहम्मद अली जिन्ना को पहली बार कायदे आजम मतलब महान नेता कहा था। ठीक है, तो महात्मा गांधी जी जो थे है ना, वो मोहम्मद अली जिन्ना को पहली बार कायदे आजम मतलब महान नेता कहकर संबोधित किए थे। ठीक है, चलिए गोपाल कृष्ण गोखले ने महात्मा गांधी जी को है ना गोपाल कृष्ण गोखले ने महात्मा गांधी जी को, है ना, कंसाइंस कीपर कहकर संबोधित किया था। ठीक है, सरोजनी नायडू ने महात्मा गांधी जी को और इरविन को दो महात्माओं का आ, मिलन कहा था या दो महात्मा कहकर संबोधित किए थे। ठीक है, सरोजनी नायडू ने महात्मा गांधी जी को और इरविन को, इन दोनों को मिलन को, है ना, दो महात्माओं का मिलन कहकर संबोधित किया था। ठीक है, चलिए, महात्मा गांधी जी ने राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि दी थी। ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। ठीक है, गांधी जी ने मदन मालवीय मालवीय मोहन को, है ना, महामना की उपाधि दिया था। ठीक है, गांधी जी ने चितरंजन दास को देशबंधु की उपाधि से सम्मानित किया था। ठीक है, गांधी जी का कथन और वचन या नारा, इनके बारे में अब हम लोग जान लेते हैं कि महात्मा गांधी जी का क्या कथन है, कौन सा नारा दिए, क्या वचन है, इन सब के बारे में अब हम लोग जान लेते हैं। ठीक है, एक वर्ष में स्वराज, है ना, तो ये किनका नारा है, एक वर्ष में स्वराज, तो ये महात्मा गांधी जी का नारा है। ठीक है, ये कब दिए, तो असहयोग आंदोलन के समय महात्मा गांधी जी एक नारा दिए, एक वर्ष में स्वराज। ठीक है, चलिए, स्वराज में गंध, स्वराज की गंध से मेरे नथुने फटने लगे हैं, ये किनका नारा है या किनका एक कथन है, तो ये महात्मा गांधी जी का कथन है। और ये कब दिए थे, तो ये असहयोग आंदोलन के समय में दिए थे कि स्वराज के गंध से मेरे नथुने फटने लगे हैं। ठीक है, शैतानी सरकार, ये किसका नारा है, है ना, तो ये एक नारा है, महात्मा गांधी जी का नारा है, शैतानी सरकार। रॉल एक्ट कानून जब अंग्रेजों ने पारित किया था, है ना, तो रॉल एक्ट कानून पारित होने पर महात्मा गांधी जी ने अंग्रेजों को अंग्रेजी सरकार कहकर संबोधित किया था। ठीक है, ऐसा अवसर अगले सौ वर्षों तक नहीं आएगा, यह किनका कथन है, है ना, तो ये महात्मा गांधी जी का कथन है और यह कथन खिलाफत आंदोलन के समय दिए थे या बोले थे। ठीक है, तो ऐसा अवसर अगले सौ वर्षों तक नहीं आएगा, यह किसने कहा, तो ये महात्मा गांधी जी ने कहा। गांधी जी मर गांधी मर सकता है लेकिन गांधीवाद नहीं, ये किसका नारा है, तो महात्मा गांधी जी का नारा है कि गांधी मर सकता है लेकिन गांधीवाद नहीं। यह किनका नारा है, तो यह गांधी जी का नारा है। और ये कब दिए थे, तो ये उन्नीस सौ इकतीस से कांग्रेस अधिवेशन कराची में ये दिए थे, कांग्रेस का कराची अधिवेशन में ये दिए थे 1931। ठीक है, चलिए, या तो ये स्वतंत्रता प्राप्त करूँगा या अपने प्राणों का त्याग करूँगा, ये किनका नारा है? तो महात्मा गांधी जी का नारा है। तो यह एग्जाम में पूछा भी जा सकता है कि या तो ये स्वतंत्रता प्राप्त करूँगा या अपने प्राणों का त्याग करूँगा, यह किनका नारा है? महात्मा गांधी जी का नारा है। और ये कब दिए थे? सविनय अवज्ञा के समय में दिए थे। ठीक, सब सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय में यह नारा दिए थे, या तो ये स्वतंत्रता प्राप्त करूँगा या अपने प्राणों का त्याग करूँगा। क्रिप्स प्रस्ताव के संबंध में गांधी जी का कथन, यह एक आंदोलन ऐसा चेक है जिसका बैंक दिवालिया होने वाला है। ठीक है, चलिए, मैं एक मुट्ठी बालू से कांग्रेस से भी बड़ा संगठन खड़ा कर सकता हूँ, यह किसका कथन है, है ना? तो ये कथन महात्मा गांधी जी का है कि मैं एक मुट्ठी बालू से, एक मुट्ठी बालू से भी, है ना, मैं एक कांग्रेस से बड़ा एक संगठन को खड़ा कर सकता हूँ। यह किसका कथन है? महात्मा गांधी जी का। मैं एक मुट्ठी बालू से कांग्रेस से भी बड़ा संगठन खड़ा कर सकता हूँ, ये भारत छोड़ो आंदोलन के समय में, है ना, महात्मा गांधी जी बोले थे कि मैं एक मुट्ठी बालू से भी, से कांग्रेस से भी बड़ा संगठन खड़ा कर सकता हूँ। ठीक है, करो या मरो का नारा किसने दिया? महात्मा गांधी जी ने। कब? भारत छोड़ो आंदोलन के समय। हे राम का नारा किसने दिए? महात्मा गांधी जी ने। यह मेरी हिमालय जैसी महान भूल था, यह मेरी हिमालय जैसा, यह मेरी हिमालय जैसी महान भूल था, ये कथन है ना महात्मा गांधी जी का है। किसका है? महात्मा गांधी जी का है। तो यह एग्जाम में पूछी जा सकती है कि यह मेरी हिमालय जैसी महान भूल था, ये कथन किनका है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। यह कथन महात्मा गांधी जी का है। चौरी चौरा हत्याकांड जब हुआ था तब ये महात्मा गांधी जी बोले थे। ठीक है, चलिए अब आगे महात्मा गांधी जी के हम लोग पुस्तक के बारे में जान लेते हैं कि महात्मा गांधी जी की कौन-कौन से पुस्तक हैं। नैतिक धर्म, सत्याग्रह, गीता माँ, Hind Swaraj, my experiment with truth, सत्य पर मेरा प्रयोग, ये कुछ महत्वपूर्ण सवाल, महत्वपूर्ण पुस्तकों के नाम हैं जो महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखी गई है। ठीक है, तो माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, सत्य पर मेरा प्रयोग, हिंद स्वराज, गीता माँ, सत्याग्रह, नैतिक धर्म, ये महत्वपूर्ण कुछ पुस्तक के नाम है जो महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखी गई है। तो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि सत्याग्रह पुस्तक किनके द्वारा लिखा गया है, गीता माँ पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है, हिंद स्वराज के लेखक कौन है, नैतिक धर्म के लेखक कौन है, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ मतलब सत्य पर मेरा प्रयोग जो पुस्तक इनके लेखक कौन है, तो महात्मा गांधी जी हैं। ठीक है, चलिए कुछ पत्रिका के बारे में जान लेते हैं, है ना। इंडियन ओपिनियन, है ना, हरिजन, है ना, हरिजन बंधु, यंग इंडिया, नवजीवन, ये जो पुस्तक है ये महात्मा, ये जो पत्रिका है महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाए गए थे। ठीक है, तो इंडियन ओपिनियन जो पत्रिका किनके द्वारा चलाए गए थे, है ना, तो ये महात्मा गांधी जी के द्वारा, हरिजन, ये सब। ठीक है, चलिए एग्जाम में पूछा जा सकते हैं ये सब। चलिए, है ना, अब हम लोग गांधी जी के व्यक्तित्व पर तीन महत्वपूर्ण व्यक्तियों का प्रभाव दिखाई पड़ता है। मतलब महात्मा गांधी जी इन तीन व्यक्तियों से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। ठीक है, चलिए, जॉन रस्किन, है ना, इनके पुस्तक अंत्योदय, इनके पुस्तक जो है अंत्योदय मतलब अनटू दिस लास्ट, ठीक है, इनके पुस्तक अंत्योदय से महात्मा गांधी जी काफ़ी प्रभावित थे और उनके प्रभाव में आकर जन कल्याण का मार्ग अपनाए थे। ठीक है, इनकी पुस्तक अंत्योदय मतलब अनटू दिस लास्ट, ठीक है, अनटू द लास्ट होना चाहिए। ठीक है, चलिए दूसरा, टॉल्स्टॉय से भी महात्मा गांधी जी बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। सबसे अधिक प्रभावित महात्मा गांधी जी टॉल्स्टॉय थे, टॉल्स्टॉय से थे। इनकी पुस्तक तुम्हारे हृदय में ईश्वर का राज है, the kingdom of the God within you, है ना, इनसे बहुत ज़्यादा महात्मा गांधी जी प्रभावित थे और इनसे प्रभावित होकर, है ना, गांधी जी ने अहिंसा को अपना लिए थे। मतलब इन्हीं से प्रभावित होकर महात्मा गांधी जी अहिंसा को अपनाए थे कि हिंसा नहीं करना है। ठीक है, तीसरा, डेविड थियोडो, गांधी जी इनके विचारों से प्रभावित होकर सत्याग्रह को अपनाया, है ना, इनकी पुस्तक सविनय अवज्ञा है। ठीक है, और इनसे, इनसे, किनसे, डेविड थियोडो से गांधी जी, है ना, इनके विचारों से बहुत ज़्यादा प्रभावित होकर, है ना, सत्याग्रह को अपनाया था और इनकी पुस्तक का नाम है सविनय अवज्ञा। ठीक है, चलिए विविध को कुछ जान लेते हैं। ठीक है, गांधी जी का आर्थिक सिद्धांत, है ना, न्यायधारिता मतलब ट्रस्टशिप सिद्धांत कहलाता था। मतलब महात्मा गांधी जी का कथन था कि जिनके पास, अ, क्या है, पैसा है, वो ज़्यादा से ज़्यादा ट्रस्ट करें, मतलब वो दान दे, है ना, ताकि उनसे गरीबों या फिर जो भी लोग हैं उनको मदद मिल सके। ठीक है, सर्वोदय शब्द का प्रयोग, सर्व उदय शब्द का प्रयोग, है ना, सर्वप्रथम महात्मा गांधी जी ने ही किया था। ठीक है, गांधी जी का प्रमुख जो हथियार थे, या जो दो मेन हथियार थे वो सत्य और क्या था, अहिंसा था। इन्हीं दो पे वो चले, ठीक है। गांधी जी ने खादी वस्त्र को आर्थिक स्वतंत्रता का प्रतीक माना है, ठीक है। गांधी जी सबसे ज़्यादा प्रभावित गीता से थे, जिनको अपनी माँ मानते थे, ठीक है। भजन में है ना नरस में नरेश मेहता की भजन है ना, नरेश, ठीक है ना, भजन में नरेश मेहता की भजन वैष्णव जन तयो जो भजन का नाम है, है ना, से बहुत ज़्यादा ये प्रभावित थे, ठीक है। गांधी जी ने लघु और कुटीर उद्योग का समर्थन किया था। गांधी जी जो थे वो बुनियादी शिक्षा पर जोर दिया, ठीक है, और है ना, और ये रोजगार मतलब महात्मा गांधी जी बोले कि वो ऐसा काम आप कीजिए जिससे कि आपको रोजगार मिल सके। आप ऐसा कोई जो भी कर रहे हो वह ऐसा काम करें जिससे आपको आगे कुछ उसी से रोजगार मिल सके। वही महात्मा गांधी जी ने बुनियादी शिक्षा पर जोर दिए जो आपको रोजगार दिलाने वाले हो, ठीक है। महात्मा महात्मा गांधी जी की आत्मकथा माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ सर्वप्रथम गुजराती भाषा में है ना लिखा गया था, ठीक है। हिंद स्वराज की रचना महात्मा गांधी जी ने 1909 में किया था, ठीक है। उम्मीद करते वीडियो अच्छी लगी होगी, है ना, है ना, उम्मीद करते वीडियो अच्छी लगी होगी, है ना। इस तरह का वीडियो पाने के लिए या जैसे कि अभी हम लोग जो पढ़ते हैं एक वीडियो में महात्मा गांधी जी से जुड़े जो भी महत्वपूर्ण सवाल थे सारे महत्वपूर्ण सवालों को जान लिए, है ना। तो इस तरह का आप जो भी इस तरह का एक एक टॉपिक एक एक वीडियो के माध्यम से समझने के लिए, नोट्स के साथ पढ़ने के लिए बेटर है ना, अच्छे तरीके तरीके से पढ़ने के लिए है ना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही बेल भी बजा दे ताकि वीडियो मिस ना हो, ठीक है। And thank you so much for watching this video.